हर कोई माँ बाप चाहता है अपने बच्चे को प्राइवेट से अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ाना, लेकिन कई बार अफोर्ड नहीं कर पाता। तो इसलिए गवर्नमेंट ने हमें ये सहूलियत दी है, EWS category and DG category. DG में क्या होता है, जिसके SC OBC ST certificate होते हैं उनके लिए होता है, और बीपीएल बीपीएल उनके लिए होता है। EWS होता है जो इनकम इनकम certificate के बेस पे कराते हैं। ये इतने सारे ऑप्शन दे रखे हैं हमें। जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप चाहते हो अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में पढ़ाना, प्राइवेट स्कूल में, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो तैयारी कर लो भैया, क्योंकि अभी अक्टूबर चल रहा है, दिसंबर से एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। अब उसके लिए EWS के लिए आप लोग है ना, जब एडमिशन आता है तभी आप लोग है ना इनकम certificate बनाने भागते हो, और उस बीच में आप जो चीज़ फ्री में होती है उसके आप तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार रुपये दे देते हो, सिर्फ नॉलेज ना होने की वजह से। मेरा वीडियो पूरा देखना, पूरा अच्छे से बताऊंगा और समझाऊंगा कैसे क्या होता है और कैसे क्या होता है, EWS category क्या होती है, DG क्या होती है, पूरा कंप्लीट बताऊंगा आज मैं आपको, और एडमिशन कब अप्लाई करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए। दोस्तों EWS के लिए दिसंबर में निकलते हैं फॉर्म, ठीक है, और इनकम certificate आपका छः महीने तक वैलिड होता है। अभी चल रहा है अक्टूबर, आप नवंबर से EWS का certificate बनाना स्टार्ट कर दो, ठीक है। प्रोसेस में भी डालोगे ना, किसी से भी ऑनलाइन करा लेना, दो सौ तीन सौ पाँच सौ रुपये लेगा, ऑनलाइन करके अपने पेपर जाके तहसील में जमा कर देना, और पंद्रह दिन बाद उनसे टाई अप करते रहना। टाई अप करने के बाद आपका certificate आपका पंद्रह से बीस दिन में बन जाएगा। अगर नहीं बनता तो वहाँ पे आप तहसील से भी कंप्लेन कर सकते हो, तहसीलदार जो बैठते हैं वहाँ पे, कि सर ये मेरा अभी तक बना नहीं है, प्लीज़ इसे प्रोसेस करा दीजिए, मुझे बच्चे के एडमिशन के लिए चाहिए होता है। पता ये तरीका है। अरे यार आने से पहले ही उसका इंतजाम करो ना। अब यार जब जरूरत पड़ती, देखते हो कई बार तहसील में कितनी भीड़ हो जाती है, और भाई साहब हर साल का रिकॉर्ड है, जब स्कूल एडमिशन का जब आता है ना EWS से, हर कोई माँ बाप चाहता है अपने बच्चे को प्राइवेट से अच्छे से अच्छे स्कूल में पढ़ाना, लेकिन कई बार अफोर्ड नहीं कर पाता। तो इसलिए गवर्नमेंट ने हमें ये सहूलियत दी है, EWS category and DG category. DG में क्या होता है, जिसके SC OBC ST certificate होते हैं उनके लिए होता है, और बीपीएल बीपीएल उनके लिए होता है। EWS होता है जो इनकम इनकम certificate के बेस पे कराते हैं। ये इतने सारे ऑप्शन दे रखे हैं हमें, क्या हम बढ़ा नहीं सकते हमारे बच्चों को? पढ़ा सकते हैं जी, गारंटीड पढ़ा सकते हैं, बट लेकिन थोड़ा सा आपको टाइम से पहले अप्लाई करना है, ताकि टाइम भी बचेगा, पैसे भी बचेंगे। और ऑनलाइन ही निकलता है DG का और EWS का, नवंबर दिसंबर दिसंबर से स्टार्ट हो जाता है, जनवरी के जनवरी के लास्ट तक और दिसंबर से पहले तक इसमें आ जाता है, और अप्लाई कर दो। क्या बचा? कुछ नहीं, ठीक है, आपके टाइम भी बचा, जो टेंशन थी यार नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ, वो बचा। और बताओ, और कितना सिंपल तरीका है, टाइम से पहले करो यार चीज़ें, इसलिए करना है क्योंकि आपको, हमें अपने बच्चों को शिक्षित करना है, पढ़ाना है, लिखाना है, ताकि वो आपकी गरीबी को दूर कर सके, एक पढ़ लिख के अच्छा इंसान बन सके और देश के लिए मेडल ला सके, देश का नाम रोशन कर सके। जब भी तो कुछ होगा ना यार। आपकी मेहनत ही आपके बच्चे को आगे सक्सेस करती है। बस थोड़ा सा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। काम आने से पहले ही अगर उसका इंतज़ाम कर लिया जाता है तो अच्छा होता है। जैसे बाढ़ आने से पहले ही अगर बाढ़ की पहाड़ हम बांध लेते हैं, कहने का मतलब बाढ़ के लिए बाउंड्री हम पहले ही कर लें तो बाढ़ से हमें बचाया जा सकता है। तो यही तरीका है। EWS आने से पहले आप EWS certificate बनवा लो ना। Income certificate free of cost बनता है दोस्त, सिर्फ अप्लाई का खर्चा है। आप ऑनलाइन खुद भी कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात, आप 10 क्षेत्र में फ़ोन कर सकते हैं। हमारे गवर्नमेंट ने एक एक हेल्पलाइन नंबर जारी कर रखा 1076, 50 रुपये लेते हैं, घर बैठे डॉक्यूमेंट ले आते हैं। लेकिन उसे टाई अप करना है दोस्त, ये नहीं डॉक्यूमेंट लेके वो बना के भेज देंगे, कई बार ऐसा नहीं होता। उसका एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, उसे टाई अप करके कॉल सेंटर से बात करके उसे टाई अप रखना है। हर 10 दिन बाद, 10 दिन बाद, 15 दिन में, जब तक ना बने पीछे लगे रहना है। ये एक तरीका है और बन जाता है दोस्त, बहुत आसानी से बन जाता है। और जिन्होंने भी अगर अपने बच्चों का एडमिशन कराना चाहते हैं, तुरंत ये वीडियो देखो और करने के बाद इसे अप्लाई करो। अगर आपसे नहीं होता तो कमेंट करो, मैं आपकी हेल्प करूंगा। लेकिन इस बार हमें अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में ज़रूर पढ़ाना है। ओके दोस्तों, जय हिंद।